हेलो बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं डीओई के द्वारा दी गई वर्कशीट नंबर 45 जो कि है थर्ड टू फिफ्थ की वर्कशीट। इस वर्कशीट में क्या है? दर्जी की मर्ज़ी। कितना आसान है देखो, दर्जी पता है ना, टेलर। अब उसकी क्या मर्ज़ी चलती है वो देखते हैं। दूर एक शहर में एक दर्जी रहता था। वो बहुत खास दर्जी था क्योंकि बिना नाप लिए ही पोशाक बना देता था। ऐसा दर्जी है आपके आसपास? कोई नहीं है ना? लेकिन वो दर्जी ऐसा था, वो बिना नाप लिए ही पोशाक बना देता था। ईद से कुछ दिन पहले सुहेल और उसके अब्बा ईद के लिए नया कुर्ता बनवाने गए। उन्होंने कहा, जरा हमारा नाप ले लो और बढ़िया से कुर्ते सील दो। दर्जी ने कहा, वह दर्जी ही क्या जिसे इंची टेप से नाप लेना पड़े, मैं तो बस आपको देखकर ही आपका नाप जान गया हूँ। इंची टेप क्या होता है बेटा? जब हम दर्जी टेलर के पास जाते हैं तो वो हमारा साइज लिखता है, लंबाई कितनी चाहिए, हाथ की लंबाई कितनी होनी चाहिए, गला कितना बड़ा होना चाहिए, है ना, ये सब लंबाई लेता है। मैं तो बस आपको देखकर ही आपका नाप जान गया। दो दिन में आपको दोनों कुर्ते मिल जाएँगे। सुहेल और अब्बू बहुत खुश हो गए और घर लौट गए। दो दिन बाद जब वो अपने कुर्ते लेने गए तो उन्होंने क्या पाया? बताओ, आपके हिसाब से क्या हुआ होगा? जरा सोच के बताइएगा। क्या दर्जी ने सुहेल और उसके अब्बू के कुर्ते उसी नाप के सिले होंगे या नहीं? बताइए। मुझे ऐसा लगता है कि बिना इंची टेप के आप किसी की सही लंबाई चौड़ाई नहीं बता सकते। इंची टेप वो है जिससे हम सही नाप लिखते हैं। दूसरा क्वेश्चन, आपके कपड़े नाप से बनते हैं बिना नाप के? बिल्कुल नाप से बनते हैं। अगर हम रेडीमेड कपड़ा खरीद के लाते हैं तो उसमें साइज होता है medium, large, XL, double XL, small, है ना। तो इसका मतलब हर एक कपड़ा हम साइज का लेते हैं। दिए गए कार्यों में से कौन से ऐसे कार्य हैं जो हम नाप तोल के करते हैं और कौन से ऐसे हैं जो हम अंदाजन करते हैं? तो तालिका एक बना रखी है, जरा देखो बेटा। नाप तोल कर अलग से दिया है, अंदाजन अलग दिया है, ठीक है। ऐसी एक तालिका बना लेना, टेबल बनानी है। उसके अंदर ये सब चीजें हमें लिखनी है, कौन सी किस्में आएगी। अब इसमें तो आपको दो ही कॉलम दे रखे हैं, लेकिन आपको अपनी कॉपी में ज्यादा बनानी है। इसमें वन और टू दे रखे हैं सिर्फ। तो पहला देखो, फल सब्जी खरीदना। <clears throat> फल सब्जियां कैसे खरीदते हो? <clears throat> हाँ जी बिल्कुल, फल और सब्जियां जो है हम नाप तोल के खरीदते हैं। बातें करते हैं, नाप तोल के करते हो? नहीं, वो अंदाजन करते हैं। भोजन खाना, वो भी अंदाजन खाते हैं या नाप तोल के खाते हो?
चलो हाँ मैं जो है, मैं दो रोटी खाती हूँ, मेरी नाप तोल के खाई जाती है तो मैं भोजन को नाप तोल के लिखूँगी। जूता खरीदना, वो भी नाप के हिसाब से ही खरीदते हैं, कपड़े सिलवाना, वो भी नाप के हिसाब से। कॉपी खरीदना, वो अंदाजन खरीद लेते हो हाँ छोटी बड़ी, चलो मीडियम कोई बात नहीं, ये दे दो। चावल बनाना, चावल भी नाप तोल के बनते हैं। पानी पीना, अंदाजन पी लिया जाता है। पढ़ाई करना, अब बताइए कितने बच्चे अंदाजन करते हैं, कितने नाप तोल के करते हैं? सभी बच्चे नाप तोल के पढ़ाई करते हैं, एक घंटा पढ़ाई कर लेता हूँ, दो घंटा पढ़ाई कर लेता हूँ, या मैं इतनी, इतने क्वेश्चन आज कर लेता हूँ, इतने क्वेश्चन कर, कर लेता हूँ, है ना? समय का पता लगाना नाप तोल कर। पेट्रोल खरीदना, पैसे देते हो बिल्कुल नाप के एक एक बूंद आपको मिलती है बेटा पैसे पेट्रोल की। चलिए आगे चलते हैं हम। अगला है आपका निम्न को नापने, मापने या तोलने के लिए आप किस मापक या यंत्र का प्रयोग करते हो? अब ये यंत्र दिए हुए हैं बेटा, आपको दिखाई दे रहे हैं सबको क्लियरली? हाँ, ये आपके यंत्र हैं। लंबाई नापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? यहाँ देखिए एक बच्चा है, वो मीटर के पास खड़ा हुआ है। इस मीटर का प्रयोग हम करते हैं लंबाई नापने के लिए। वेरी गुड, वॉल पे जो मीटर लगा हुआ है। दूसरा है वजन नापने के लिए। हाँ जी बिल्कुल सही, सब बच्चों ने फटाफट बता दिया मैम ये होता है वजन नापने के लिए, बिल्कुल सही। कपड़ा नापने के लिए इंची टेप यहाँ दिखाई दे रहा है, वेरी गुड। ये वेइंग मशीन थी आपकी। अगली है सब्जी को तोलने के लिए, तो सब्जी तोलने के लिए तराजू ये दिखाई दे रहा है, इसका प्रयोग किया जाता है। थैंक यू बच्चों, थैंक यू फॉर वॉचिंग. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। कैसे करते हैं सब्सक्राइब? हाँ, सब्सक्राइब लिखा है रेड कलर से और आपको उसे दबाना है और वो हो जाएगा ब्लैक या ग्रे। Thank you.